Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे क्लास वन से लेके क्लास ट्वेल्व तक आपको सारा quality educational content exclusively free of cost provide कराया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट अगर आपने देखना है तो उसके लिए या तो आपको किसी तरीके की कोई फ़ीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा Magnet Brains पर नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा का सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग अपने एग्जामिनेशंस में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें, आपके सब्जेक्ट्स की अंडरस्टैंडिंग अच्छी डेवलप हो सके, आपके कंसेप्ट की क्लैरिटी अच्छे से बन के बनकर और निखर कर निकल कर आ सके और आप बढ़िया से बढ़िया मार्क्स वगैरह लेकर आएँ। साथ ही साथ आप इस नॉलेज की मदद से अपने करियर्स में भी अच्छा परफॉर्म करें, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचें और देश की तरक्की और उन्नति में आप लोग भी अपना योगदान दें, आपका भी अपना कॉन्ट्रीब्यूशन हो। यही Magnet Brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। एंड इसी नोट पे हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। तो आज का जो हमारा सेशन है इसमें हम class 11th health and physical education की हमारी जो NCERT की किताब है, इसका जो चैप्टर नंबर फोर्थ है individual games, इसके इंडिविजुअल गेम Table Tennis के NCERT Solutions को डिस्कस करने वाले हैं। अब Table Tennis एक गेम के तौर पर इसकी क्या हिस्ट्री है, इसके क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, इसको कैसे खेला जाता है, इंडिया के रिस्पेक्ट में इसका क्या इतिहास रहा है और क्या हमारा कॉन्ट्रीब्यूशन इस गेम में है, हमने कितना लॉरल्स वगैरह इसमें जीते हैं, क्या क्या हमारे इंपॉर्टेंट जो प्लेयर्स वगैरह, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने बातचीत कर कर ख़त्म करी थी। आज का जो ये सेशन रहेगा, अब इस पर्टिकुलर चैप्टर में जो भी नॉलेज हमको मिला है, इस पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर नॉलेज के ऊपर जो NCERT में क्वेश्चंस वगैरह दिए गए हैं वो किस तरह से अपने को सॉल्व करना है, आंसर राइटिंग कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। तो इसके जो सारे डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन वीडियोस हैं प्लस इसका जो वन शॉट रिवीजन वीडियो है वो तो अपलोड किया जा चुका है, वो नॉलेज वगैरह अपने पास में है। बस अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट या रेलेवेंट चीज़ है वो है नॉलेज का प्रेजेंटेशन। तो नॉलेज के प्रेजेंटेशन के ऊपर अपन लोग यहाँ पे एम्फेसिस करेंगे और नॉलेज को किस तरह से प्रेजेंट करना है, आंसर्स को किस तरह से लिखना है, क्या डूज रहने हैं, क्या डोंट्स रहने हैं, क्या आपका बेंट ऑफ माइंड रहने वाला है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने आज के सेशन में बातचीत करनी है। चलें, इंटरेस्टिंग सेशन रहेगा, मज़ेदार सेशन रहेगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं हमको यहाँ पर समझने को मिलेंगी और इंटेलेक्चुअली ग्रो करने का मौका मिलेगा। अब सेशन शुरू करने के पहले, वैसे मैं हर सेशन में ये बात बोलता हूँ, मगर फिर जो जो बच्चे आपका पहली बार ये सेशन देख रहे हैं या जुड़े हैं उनके उनको ध्यान में रखते हुए ये बात दोहराना ज़रूरी है। जो भी क्वेश्चन आंसर्स अपने को यहाँ पे लिखने हैं, जो भी आंसर राइटिंग अपने को यहाँ पे करनी है, वो सारी की सारी आंसर राइटिंग हेडिंग और पॉइंट्स के फॉर्म में हम लोग यहाँ पे करते हैं। ठीक है जी, वो सारी की सारी आंसर राइटिंग में हम लोग ध्यान रखते हैं कि हम लोग हेडिंग्स वगैरह में जो है अपने आंसर्स को लिखेंगे और पॉइंट्स में जो है हमको अपने आंसर्स का जवाब देना है। हेडिंग्स और पॉइंट्स में जो है हम लोग अपने आंसर्स वगैरह का जवाब देने वाले हैं। पहली चीज़, और जहाँ तक हो सकेगा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स वगैरह को हम लोग हाईलाइट करते हुए चलेंगे। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स वगैरह को हम लोगों ने हाईलाइट करना है। मोर और लेस जहां तक हो सके हमने पैराग्राफ्स अवॉइड करने हैं, पैराग्राफ्स लिखने से बचना है। जहां तक हो सके पैराग्राफ्स में नहीं जवाब देना है, जहां तक हो सके पैराग्राफ्स से दूर रहना है। हेडिंग्स, पॉइंट्स और हाईलाइट करते हुए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ में इस तरीके से हम लोग चलेंगे। अब ऐसा करने की वजह भी बता देते हैं। जनरली हेडिंग एंड पॉइंट्स में यह है कि अगर आपका एग्जामिनर या फिर इवैल्यूएटर एक सरसरी निगाह भी मारता है, उसको अगर एक समझ में आ गया कि हाँ क्या लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की तरफ उसकी नज़र चली गई, तो कम अज़ कम यह है कि वो आपके मार्क्स वगैरह जो हैं जाने का खतरा नहीं है, वो आपको सही अच्छे मार्क्स दे देगा, क्योंकि इतना एक्सपीरियंस उन्हें हो ही जाता है, वो समझ जाते हैं देखकर कि भाई कौन सा क्वेश्चन जो है उसके जवाब में क्वालिटी में जवाब लिखा गया और कौन सा क्वेश्चन के जवाब में जो है सिर्फ उतारा गया है, सिर्फ जो है खाना पूर्ति की गई है, सिर्फ फॉर्मेलिटी निभाई गई है। अब पैराग्राफ में क्या होता है कई बार कि यहाँ पर अब भले आपने पूरा पढ़ा नहीं है, आपको ये बात समझ में आ रही है, मगर पैराग्राफ में क्या होता है ना कई बार कि आपने जैसे जवाब लिख दिया, अब पूरा सम, आ, समझने के लिए कंटेक्स्ट पूरा पैराग्राफ पढ़ना ज़रूरी हो जाता है। अब भले ही वो कितना अच्छे से लिखा गया हो, मगर क्योंकि इवैल्यूएटर भी थोड़ा जल्दी में है, जल्दी जल्दी उसको चेक करना है, सौ या हज़ार कॉपियाँ उसके पास में हैं, तो ऐसी परिस्थिति में अब होता क्या है कि वो इवैल्यूएटर अब जल्दी जल्दी के चक्कर में अगर उसने पूरा पैराग्राफ नहीं पढ़ा, उसे कंटेक्स्ट समझ में नहीं आया, तो भले ही कितनी खूबसूरती से आपने जवाब दिया हो, पाँच में से लेट से आपको चार, साढ़े चार या फोर पॉइंट सेवन फाइव मार्क्स मिलने चाहिए, तो उसकी जगह पे वो उठा के हो सकता है तीन, साढ़े तीन नंबर धर दे और आपका जो है नुकसान हो जाए। इसलिए और ये चीज़ जो है हम लोग हेडिंग एंड पॉइंट्स के साथ में और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हाईलाइट करते हुए अगर चलेंगे तो उसमें बच सकते हैं। नहीं भी पढ़ोगे, सरसरी निगाह मारोगे तो समझ जाओगे कि भाई हमारे जवाब में दम है, हमारे मार्क्स वगैरह जो है आप काटोगे नहीं, अच्छे से अच्छे मार्क्स हमको अलॉट करोगे। तो इसलिए जो है हेडिंग एंड पॉइंट्स वाला जो तरीका है बेटर रहेगा, कन्वीनियंट रहेगा और ज़्यादा कंफर्टेबल तरीका जो है रहने वाला है। तो इस वाले मेथड का अपन लोग इस्तेमाल करेंगे, इस मेथड को हम लोगों को फॉलो करना है। तो इस तरीके से जो अपन आंसर राइटिंग में ये पैटर्न फॉलो करते हुए चलेंगे। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन आंसर्स वगैरह। पहला जो फॉर्मेट है या फिर जो पहले तरीके के जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो है long answer questions. Long answer questions में जो पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है वो है briefly write the history of table tennis. तो अब table tennis का जो एक ब्रीफ इतिहास है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में कैसे लिखना है देखते हैं। तो इसका जो जवाब है आप इस तरह से लिखना शुरू करें, द सेलिएंट पॉइंट्स या फिर the salient features of history और journey of table tennis are as follows. इस तरह से आप या तो हेडिंग बना दें और उसके बाद अपना जवाब लिखना शुरू करें। अगर आप हेडिंग नहीं भी बनाते हैं तो भी ठीक है। सबसे पहला पॉइंट जो आप यहाँ पे लिखेंगे वो है कि भाई Table Tennis को पिंग पोंग के नाम से भी जाना जाता है और एक ये बड़ा पॉपुलर रिक्रिएशनल स्पोर्ट है इंडिया में। अब ये लाइन लिखने के बाद में पिंग पोंग को खास तौर पे आपने अंडरलाइन कर देना है। सामने वाला अगर पूरा सेंटेंस ना भी पढ़े तो कम से कम पिंग पोंग पे उसकी नजर जाएगी, समझ जाएगा कि लड़का जानता है कि यार Table Tennis को पिंग पोंग भी बोला जाता है, मतलब इसने किताब उठाई है, इसने एक्चुअल में जो है पढ़ाई करी है, इसको फैक्ट्स वगैरह पता है। उसके आगे फिर आप लिखना शुरू करें, the International Table Tennis Federation was founded in 1926। इसमें आईटीटीएफ या फिर ये जो पूरा का पूरा इंटरनेशनल Table Tennis फेडरेशन है इसको अंडरलाइन कर दें और 1926 को अंडरलाइन कर दें। तीसरा जो पॉइंट आपने लिखना है कि भाई Table Tennis जो है इसने ओलंपिक में डेब्यू किया 1998 में, 1988 में सियोल ओलंपिक्स में। 1988 में आपने इसमें सियोल ओलंपिक्स जो है उसमें डेब्यू किया।
आज की तारीख में आईटीटीएफ के लगभग 226 के आसपास जो हैं वो मेंबर्स वगैरह एफिलिएटेड हैं, मतलब 226 देशों में ऑफिशियली Table Tennis खेला जा रहा है। तो इससे अपने को समझ में आता है कि बहुत वाइडली पॉपुलर गेम है। जैसे क्रिकेट है तो बहुत ज़्यादा देशों में नहीं खेला जाता। अब इंडिया में भले ही फेमस हो मगर 20-25 देश भी देशों में भी जो है उस लेवल पर या उस जुनूनियत के साथ में नहीं खेला जाता जिस लेवल पर जो है इंडिया में खेला जाता है। इसका उल्टा फुटबॉल हो गया या फिर Table Tennis जैसे गेम हो गए, दो दो सौ से ज़्यादा देशों में खेले जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इसका एक रेलेवेंस है, इसकी एक प्रेजेंस है अच्छी खासी। इसके बाद में आपका जो table tennis federation of India है, ये आपका इंटरनेशनल Table Tennis फेडरेशन के एक फाउंडिंग मेंबर्स में से एक था और एंड ऑफिशियली जो है हमारे देश में आपका Table Tennis 1926 वगैरह से जो है खेला जाने लगा है, ठीक है जी। जब आपका टीएफएफआई की टीटीएफआई की जो है स्थापना हुई थी, table tennis federation of India की स्थापना हुई थी, तो उस वक्त से ऑफिशियली हमारे देश में गेम खेला जा रहा है। ऐसा नहीं था कि इसके पहले नहीं खेला जाता था, मगर ऑफिशियली आधिकारिक रूप से जो है नाइनटीन एक डेट मानी गई है। इसके अलावा Table Tennis जो है उसको एशियन गेम्स में 1958 में शामिल किया गया था और ये कॉमनवेल्थ गेम्स में एक ऑप्शनल स्पोर्ट्स के रूप में 2002 के दो से जो है इसको शामिल किया गया है। वर्ल्ड Table Tennis चैंपियनशिप वगैरह की बात की जाए तो उसमें मेंस एंड वुमेन्स दोनों के मुकाबले होते हैं। 2000 में शुरू हुई थी ये world table tennis championship with which includes men's team and women's team. Event started in year 2000। इसके पहले आपके इंडिविजुअल मुकाबले होते थे मगर टीम्स वगैरह जो हैं 2000 से जो है जाने लगी हैं। उसके बाद में आपका जो वर्ल्ड Table Tennis चैंपियनशिप है 1926 से करवाई जा रही है, 1957 से ये दो साल में एक बार होने लगी है। पहले ये गेम 21 पॉइंट्स के लिए खेला जाता था। रूल्स एंड रेगुलेशन जब अपन ने पढ़े थे तो देखा था जिस तरह से आपका बैडमिंटन 21 पॉइंट का होता है उसी तरह से Table Tennis भी पहले 21 पॉइंट का होता था, मगर बाद में इसको 11 पॉइंट का किया गया। इस बाद में इस, इसको सितंबर 2001 में रूल्स चेंज करके 11 पॉइंट्स का बनाया गया। इसके पीछे की वजह यह थी कि गेम जो है इससे थोड़ा सा फास्ट हो गया है और ज्यादा कॉम्पिटेटिव हो गया है, ज्यादा मजेदार हो गया है। इसके अलावा आईटीटीएफ में जो है रूल्स वगैरह को चेंज कर कर पहले आपकी जो पांच सर्विसेज एक प्लेयर को मिला करती थी उसको चेंज करके दो सर्विस कर दिया है 2002 से। एंड 2014 के बाद से आपके जितने भी आपके इवेंट्स वगैरह हो रहे हैं उन सब में जो बॉल का इस्तेमाल हो रहा है Table Tennis में वो एक नए तरीके का मटेरियल है, पॉली मटेरियल उसको बोला जाता है, उसके उससे बनी हुई बॉल्स वगैरह जो है उसका इस्तेमाल किया जा रहा है। इस तरह से आपने जो सारा का सारा अपना डाटा वगैरह है ये अपने पॉइंट्स के फॉर्म में लिख दिया कि भाई इस तरीके से आपकी जो ब्रीफ ब्रीफ हिस्ट्री जो है वो बनकर तैयार होती है। अब ये अपन ने लिख दी है तो इसमें अपने को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें जो हाईलाइट करनी है वो भी देख लें। शुरू में ही बताया था कि पिंग पोंग जो है आपको हाईलाइट करना है, या तो आईटीटीएफ या फिर इंटरनेशनल Table Tennis फेडरेशन और 1926 को आपने अंडरलाइन कर देना है। इसके बाद में आपका ओलंपिक डेब्यू को आपने अंडरलाइन करना है 1988 या फिर 1988 सियोल ओलंपिक्स पूरा कर दो, या फिर सियोल सियोल गेम्स वगैरह जो है या सियोल ओलंपिक्स वगैरह जो है उसको कर दीजिए हाईलाइट। उसके बाद में आप 226 मेंबर नेशंस वगैरह जो है इसको आप हाईलाइट कर दीजिए। अगला आप आगे बढ़ते हैं I T F F I, एक तो आपका जो इंटर आपका table tennis federation of India establishment word के से लेके यहां तक 1926 तक जो है आप हाईलाइट कर दीजिए। इसके बाद एशियन गेम्स और 1958 इसको हाईलाइट कर दीजिए। इस तरीके कॉमनवेल्थ गेम्स और ऑप्शनल स्पोर्ट्स 2002, इसको आप जो है हाईलाइट कर दीजिए। इसके बाद में आप यहाँ आगे आ जाते हैं तो पहले आप 21 पॉइंट और उसके बाद में 11 पॉइंट, सिर्फ इतना भी अगर आप हाईलाइट कर देंगे सामने वाला समझ जाएगा कि आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस का नॉलेज है, रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में आपको पता है। इसी तरीके से world table tennis championship biennially और 1957 1926, इतना जो है आप हाईलाइट कर दीजिए, अंडरलाइन कर दीजिए। इस, इस तरीके से जो है आप इन चीजों को कर दीजिए। ये पूरा का पूरा जो लाइन है the change of rules made the game faster, इसे आप जो है हाईलाइट कर दीजिए। एंड लास्टली पॉली मटेरियल बॉल जो है, न्यू पॉली मटेरियल बॉल जो है, इस पर्टिकुलर लाइन को जो है आप हाईलाइट कर दीजिए। मोर देन इनफ है, एक अच्छा जवाब जो है यहाँ पे आपका बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से अपना जो है पहला क्वेश्चन है कि आप ब्रीफली एक्सप्लेन करिए Table Tennis की जो हिस्ट्री रही है, अपन ने पूरी समझा दी और उसमें जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं पॉइंट्स में लिखकर उसको हाईलाइट कर दिया। यहां से आप अपन इंश्योर कर सकते हैं कि इसमें अपने को अच्छे से अच्छे मार्क्स वगैरह मिल जाएंगे। चलें अगला क्वेश्चन देख। तो क्वेश्चन नंबर टू में हमसे पूछा गया है briefly write the scoring system in table tennis. अब हमको Table Tennis में जो स्कोरिंग सिस्टम है उसको ब्रीफली एक्सप्लेन करना है। तो स्कोरिंग सिस्टम के नाम से आप हेडिंग बनाइए या फिर scoring system in table tennis के नाम से आप हेडिंग बनाइए और उसमें लिखिए कि आपका एक जो मैच है इसमें जो आपके नंबर ऑफ गेम्स होते हैं Table Tennis के एक मैच में वो ऑड नंबर ऑफ गेम्स होते हैं। यानी कि आपके Table Tennis के एक मैच में या तो तीन गेम्स हो जाएंगे या फिर पांच गेम्स हो जाएंगे या सात हो सकते हैं, नौ हो सकते हैं, ग्यारह हो सकते हैं एंड सो ऑन। जनरली आपके तीन गेम्स या फिर पांच गेम्स रखे जाते हैं, जनरली, जनरली आपके तीन या पांच गेम्स वगैरह होते हैं। अब जीतने के लिए आपको इसमें से मैक्सिमम जो गेम्स हैं वो जीतना पड़ेंगे। Best of odd number of games जो भी आपके बन रहे हैं वो आपको जीतना पड़ेंगे। तो तीन में से दो, दो जीत लिए या फिर पांच में से तीन जीत लिए, इस तरीके से जो है best of odd number of games जो है आपको जीतना पड़ेंगे। अब ये पॉइंट भी इसमें ऐड कर सकते हैं कि मैच जो है उसमें आपके ऑड नंबर ऑफ गेम्स होते हैं और जीतने के लिए you have to win the best of any odd number of games. ठीक है जी। इसके बाद में अगर आपको एक गेम जीतना है, एक मैच में जो आपके अलग अलग गेम हो रहे हैं तो 11-11 पॉइंट के आपके गेम होते हैं, ये आप एक अगला पॉइंट बना सकते हैं। और उसके बाद में आप लिख सकते हैं कि आप जो, जो भी प्लेयर आपका ग्यारहवा, ग्यारह पॉइंट पहले स्कोर कर लेगा वो आपका जो गेम है उसको जीत जाएगा। उसके बाद में फिर अगला गेम शुरू होगा, अगला गेम होगा, इस तरीके से फिर जो भी आपका इनमें से मैक्सिमम नंबर ऑफ गेम जीतेगा वो आपका विजेता डिक्लेयर कर दिया जाएगा। यहाँ पे भी मगर एक फिर पेंच है, उसको आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि ये जो 11 पॉइंट्स प्लेयर ने स्कोर करने हैं, ये 11 पॉइंट्स की शर्त यह है कि अगर दूसरे वाले प्लेयर के ऊपर आपकी 9 पॉइंट की लीड है तब तो बात समझ में आती है और आपने 11वां पॉइंट स्कोर कर लिया तब आप जो है विजेता डिक्लेयर हो जाएंगे। यानी कि लेट से मैक्स टू मैक्स आपके अपोनेंट के 9 पॉइंट्स हैं और तब आपने 11वां पॉइंट स्कोर कर लिया तब आप विजेता डिक्लेयर हो जाएंगे, ये आप लिख दीजिए। मगर अगर सामने वाला 10वां पॉइंट स्कोर कर गया तब आपने 11वां पॉइंट स्कोर किया तब आप विजेता नहीं डिक्लेयर किए जाते। ऐसी कंडीशन में फिर आपको दो पॉइंट की लीड लेना पड़ती है। फिर ऐसी कंडीशन में जो भी व्यक्ति के पास में दो पॉइंट्स की लीड आती है, जिसके पास में भी आपका दो पॉइंट की लीड आती है, वो व्यक्ति जो है आपका विजेता डिक्लेयर किया जाता है। जो भी दो पॉइंट के साथ में फिर जो आप, आपका जीतता है वो विजेता डिक्लेयर किया जाता है। तो 11 पॉइंट्स लाने हैं दो पॉइंट की लीड के साथ में, या फिर अगर दस पॉइंट अगर दोनों ने स्कोर कर लिया तो फिर दो पॉइंट जो है आपको आ, की लीड बनाना पड़ेगी, तब जो है कोई विजेता डिक्लेयर किया जाएगा। इस तरीके से जो है आपका मैच वगैरह चलता है। और अगर एक्सपेडाइट सिस्टम आपका रूल में, और एक लास्ट पॉइंट आप ये ऐड कर सकते हैं कि 10 मिनट के अंदर अंदर अगर मैच खत्म हो गया तो ठीक है, नहीं तो उसके बाद में एक्सपेडाइट सिस्टम वगैरह जो है लागू किया जा सकता है। इस तरीके से आपका एक जवाब वगैरह बनकर तैयार हो जाएगा। ये वाला जो फैक्ट है इसको आपको एक्सप्लेन करने में चार पांच पॉइंट जो है अच्छे से डिटेल में लिखना पड़ेंगे। तो इस तरीके से जो है आपका ये जो स्कोरिंग सिस्टम है Table Tennis में, इसके ऊपर अगर सवाल पूछा गया तो अपना जवाब बनकर तैयार होता है। अगला आता है write about the expedite system in table tennis. अब जो Table Tennis में एक्सपेडाइट सिस्टम वगैरह है इसके बारे में अब हमको लिखना है, तो इस पर क्या कहानी है उसको हम लोग देखेंगे। इसको इस एक्सपेडाइट सिस्टम को कैसे एक्सप्लेन करना है, क्या है क्या नहीं है, क्या फैक्ट्स वगैरह को हाईलाइट करना है, उसके बारे में थोड़ी बातचीत करें। तो एक्सपेडाइट सिस्टम के बारे में हम लोग जवाब इस तरह से लिखना शुरू करेंगे। सबसे पहले तो हम लोग एक्सपेडाइट सिस्टम के नाम से हेडिंग बना लेंगे। एक बार जब आपने एक्सपेडाइट सिस्टम के नाम से हेडिंग बना ली तो उसके बाद में डिफाइन करिए कि एक्सपेडाइट सिस्टम होता क्या है। डेफिनेशन कैसे देना है कि भाई जब सर्वर और रिसीवर अपनी अपनी पोजीशंस जो हैं लगातार चेंज करते हैं एक पॉइंट स्कोर होने के बाद, यानी कि जैसे कि आप और मैं लेट से Table Tennis खेल रहे हैं और हम दोनों में से किसी ने भी एक पॉइंट स्कोर कर दिया, तो जैसे ही एक पॉइंट स्कोर हुआ है वैसे ही अगर हम अपनी पोजीशन चेंज करना शुरू कर दें, एक पॉइंट मैंने स्कोर किया लेट से आपके ऊपर, और उसके बाद अब मैं जहाँ से खेल रहा था वो सिरा छोड़ के मैं दूसरे सिरे पे चला गया, और जिस सिरे पर आप खेल रहे थे या जिस एंड पर आप खेल रहे थे उससे आप जो है मेरे वाले एंड पर आ गए। फिर एक आ, मैच आगे चला, एक पॉइंट फिर स्कोर हो गया, लेट से इस बार आपने कर दिया, और उसके बाद में फिर से जो है हमने अपनी अपनी पोजीशंस को चेंज कर लिया। इस तरीके से अगर एक पॉइंट स्कोर होने पर लगातार हम अपने पोजीशंस वगैरह चेंज करते चले जा रहे हैं तो ये चीज़ कहलाती है एक्सपेडाइट सिस्टम। अब अगर ये एक पॉइंट स्कोर होने पर लगातार पोजीशन चेंज होने को एक्सपेडाइट सिस्टम कहते हैं, तो कुछ और भी व्यवस्था होगी जिसमें एक से ज़्यादा पॉइंट स्कोर होने पर पोजीशंस वगैरह चेंज होती रही होंगी। तो उसका जवाब है कि हाँ, ऐसा होता है। जनरली कहानी यह है कि अगर दो पॉइंट स्कोर करने के बाद में आ, अगर आप अपनी पोजीशंस चेंज करते हैं तो वो तो एक नॉर्मल प्रक्रिया है, वो नॉर्मल आपके गेम का रूल है कि लेट से आप और मैं खेल रहे हैं, एक पॉइंट मैंने स्कोर कर दिया, एक पॉइंट आपने स्कोर कर दिया, जैसे ही दो पॉइंट स्कोर हुआ है उसके बाद में अपना सिरा बदल जाएगा। या फिर लेट से दो पॉइंट मैंने स्कोर कर दिए या फिर दो पॉइंट आपने स्कोर कर दिए मेरे ऊपर, मैंने कर दिया आपके ऊपर लगातार, और उसके बाद में भी जो है आपके दोनों जो खेलने का सिरा है वो बदल जाएगा। तो ये तो एक नॉर्मल प्रक्रिया है, वो नॉर्मल प्रोसेस है। मगर जब ये चीज़ एक पॉइंट के बाद में होना शुरू हो जाती है तो उसको एक्सपेडाइट सिस्टम कहा जाता है। ठीक है, तो इस बात इसको आप इस तरीके से जो है लिख दीजिए। एक्सपेडाइट सिस्टम का मतलब क्या है कि जब एक पॉइंट स्कोर होने के बाद में आप अपने जो प्लेयर्स हैं अपने टेबल के एंड्स वगैरह को चेंज करने लगे तो उस चीज़ को एक्सपेडाइट सिस्टम कहा जाता है। दो जो नॉर्मल आपकी प्रक्रिया होती है उसमें दो पॉइंट्स के बाद में ये चीज़ होती है। अब एक्सपेडाइट सिस्टम कब कब रोल में आता है वो लिखिए तो यहाँ पर अब ये जो इसकी कब कब रोल में आता है ये लिखने के पहले आप इसको थोड़ा सा और हाईलाइट करके लिख दीजिए, expedite system comes into operation when, और उसके बाद में फिर इन दोनों पॉइंट्स को लिखिए कि जब 10 मिनट का गेम अगर हो चुका है, लेट से आपने और मैंने खेलना शुरू किया और 10 मिनट निकल चुके हैं, अब में से कोई भी नहीं जीता कोई भी नहीं हारा, तो फिर उस कंडीशन में जो है एक्सपेडाइट सिस्टम रोल में आ जाता है, ठीक है जी। दूसरा ये हो सकता है कि लेट से 10 मिनट का गेम नहीं हुआ है और मैच कहीं जाता हुआ दिख नहीं रहा, दोनों खिलाड़ी लेट से टक्कर के हैं, 11 पॉइंट कोई एक दूसरे को स्कोर करने के दे नहीं रहा है, तो ऐसी कंडीशन में दोनों प्लेयर्स ने फिर आ, साथ में मिलकर जो है रिक्वेस्ट कर लिया या रिक्वेस्ट कर ली है आपके रेफरी से कि भाई एक्सपेडाइट सिस्टम लागू करवा दो। या फिर लेट से अगर सिंगल्स की जगह डबल्स का मैच हो रहा है या फिर अगर मिक्स डबल्स का मैच हो रहा है, तो उन लोगों ने जो पेयर्स हैं दोनों पेयर्स ने रिक्वेस्ट कर ली है कि भैया एक्सपेडाइट सिस्टम करवाओ, दोनों टीमें एकदम टक्कर की हैं, तगड़ी हैं, मैच कहीं जाता हुआ दिख नहीं रहा, तो ऐसी कंडीशन में भी जो है फिर आपका एक्सपेडाइट सिस्टम वगैरह को लागू करवाया जा सकता है। हालांकि अब यहाँ पर देखने वाली बात है, एक टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। लेट से आपका 11 पॉइंट का मैच होना है, मगर 11 पॉइंट के मैच की कहानी अपने को पता है कि जो भी व्यक्ति 11 पॉइंट स्कोर करेगा उसको 2 पॉइंट की लीड के साथ में 11 पॉइंट स्कोर करना है, ठीक है। 2 पॉइंट्स की लीड होनी चाहिए, यानी कि आपका जो दूसरा प्लेयर है उसके ज़्यादा से ज़्यादा 9 पॉइंट हो और तब आप 11 पॉइंट स्कोर कर लें, तब तो विजेता डिक्लेयर हो जाएंगे। मगर लेट से अगर उसने 10 पॉइंट कर लिए तब आप 11वां पॉइंट ले रहे हैं, तब कोई मतलब नहीं है, आपको फिर 2 पॉइंट की लीड लेना पड़ेगी। अब 11वें पॉइंट के आगे भी फिर मैच चलता चला जाएगा। लेट से आपने 11वें से 12वां पॉइंट स्कोर किया, बट सामने वाला जो है वो भी आ, वो भी लेट से आपने 11वें से 12वां पॉइंट स्कोर किया, सामने वाला जो है उसका भी आपका ग्यारहवा, उसने 10वें से 11वां पॉइंट स्कोर कर दिया, आपने 12वें से 13वां किया, उसने 11वें से 12वां कर लिया। तो ऐसी कंडीशन में अगर आप 2 पॉइंट की लीड नहीं ले पा रहे हैं और 18 पॉइंट्स वगैरह जो हैं स्कोर हो गए हैं, ठीक है जी, याद रखिएगा अगर 18 पॉइंट स्कोर हो गए हैं और मैच कहीं जाता हुआ नहीं दिख रहा, अठारह अठारह सत्रह का स्कोर बन गया है, तो ऐसी कंडीशन में फिर आप एक्सपीडाइट सिस्टम लागू नहीं कर सकते, भले मैच दस मिनट का हो जाए या बीस मिनट का हो जाए। याद रखिएगा इस बात को, it is not introduced if at least eighteen points have already been scored. Match कल चलना शुरू किया, दस मिनट का मैच अभी हुआ नहीं, उसके पहले 18 पॉइंट स्कोर हो गए हैं, 18-17 का स्कोर बन गया है, 18-16 का होगा तो मैच जीत जाएगा सामने वाला, मगर 18-17 का स्कोर बन गया है, ऐसी कंडीशन में अब एक्सपेडाइट सिस्टम को लागू नहीं किया जाता, इसको याद रखना है, ठीक है जी। इसके अलावा यह है कि इसको अगर आपने इंट्रोड्यूस करवाया तो उसके चलते आपका सर्विंग का या फिर रिसीविंग का ऑर्डर चेंज नहीं होता, और एक बार अगर आपने एक्सपेडाइट सिस्टम को इंट्रोड्यूस करवा दिया तो वो पूरे टाइम फिर जब तक आपका मैच खत्म नहीं हो जाता वो ऑपरेशन में बना रहता है। इस बात को अपने को याद रखना है। तो ये कुछ अपने नियम कायदे हैं एक्सपेडाइट सिस्टम के बारे में, इनको पॉइंट्स के रूप में आप लिख दीजिए। अब इसमें क्या क्या चीज़ों को हाईलाइट करना है, आप ये वाला पॉइंट जो है इसको हाईलाइट कर दीजिए, वन पॉइंट ओनली, सामने वाला पढ़ के समझ जाएगा कि हाँ यार किस चीज़ के बारे में बात हो रही है। या दस मिनट जो है इसको आप हाईलाइट कर दीजिए, या फिर इस पूरी पूरी line it comes into operation after ten minutes of play को हाईलाइट कर दीजिए, ठीक। इसके बाद में दूसरी चीज़ जिसको हाईलाइट करना है, एटलीस्ट एटीन पॉइंट्स वाला जो फैक्ट है इसको आप हाईलाइट कर दीजिए। इसके Introduction does not change the order, इस चीज़ को आप हाईलाइट कर दीजिए। और ये पूरी की पूरी लाइन की एक बार अगर इंट्रोड्यूस कर दिया तो फिर ये ऑपरेशन में जब तक मैच आपका खत्म नहीं हो जाता तब तक बना रहता है। इस पूरी चीज़ को आप हाईलाइट कर दीजिए। इस तरह से आप आंसर बनाएंगे तो एक अच्छा जवाब बनकर तैयार होगा और इससे ज़्यादा इसमें कुछ करने के लिए फिर रह नहीं जाता। तो इस तरह से अपना क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है वो कि write about expedite system in table tennis, ये अपन ने एक्सप्लेन कर दिया। अगला क्वेश्चन अपन लोग देखते हैं, how many types of strokes are there in table tennis, explain. आप Table Tennis में कितने स्ट्रोक्स होते हैं उनको हम लोगों ने यहाँ पे एक्सप्लेन करना है, तो इस सवाल का जवाब देते हैं। तो ये जो सवाल है जिसमें अपने को अलग अलग तरीके के स्ट्रोक्स वगैरह बताने हैं, इसको आप इस तरह से शुरू करें, टाइप्स ऑफ स्ट्रोक्स या फिर टाइप्स ऑफ डिफरेंट टाइप या different type of strokes used in table tennis are as follows. इस तरीके से आप हेडिंग बनाइए। फिर आप लिखना शुरू करिए कि पहली चीज़ तो ये कि स्ट्रोक्स को या तो आप ऑफेंसिव की कैटेगरी में रखते हैं या फिर आप डिफेंसिव की, की कैटेगरी में रखते हैं, और उसके फिर कुछ एग्जाम्पल दे दीजिए कि भाई there are offensive and defensive defensive strokes played by table tennis player, जिसमें आप बैक हैंड भी मारते हो, फोर हैंड भी मारते मारते हो। बैक हैंड जो है आप और, और फोर हैंड, और इसके अलावा भी अगर एक दो नाम और लिखना चाहें तो इस तरह से लिख सकते हैं। तो पहले आपने ये बता दिया कि स्ट्रोक्स जो हैं दो कैटेगरी में डिवाइड होते हैं, ऑफेंसिव स्ट्रोक्स होते हैं, डिफेंसिव स्ट्रोक्स होते हैं। ठीक है जी, अब आगे लिखते हैं ऑफेंसिव स्ट्रोक्स वगैरह जो होते हैं इसमें क्या क्या आता है, इसको आप बाकायदा लिस्ट के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। अगर आप इसको लाइन के फॉर्म में ना लिखना चाहें तो उसको लिस्ट के फॉर्म में भी लिख दीजिए, उसमें भी सामने वाले की जो है नज़र पड़ेगी कि the following come under the category of offensive strokes या ऑफेंसिव स्ट्रोक्स इंक्लूड, और उसके बाद इस तरह से लाइन बना के एक दो तीन चार ऐसे आप सीक्वेंस में भी उतार देंगे तो बढ़िया जो है आपको मार्क्स वगैरह सामने वाला जो है देख लेगा, उसको समझ में आ जाएगा कि आपके पास में नॉलेज है, तो अच्छे मार्क्स मिलने के चांसेस यहाँ से बन जाते हैं। तो लिखिए इसको कि ऑफेंसिव स्ट्रोक जो है Table Tennis में उसमें आपका ड्राइव आता है, लूप ड्राइव आता है, लूप आता है, लूप किल, हुक, हुक मारना आता है, counter drive, flip and smash, इस तरीके ये आपने लिख दिया। इसी तरीके से आपका डिफेंसिव स्ट्रोक्स जो आते हैं Table Tennis में उसके बारे में लिखिए कि भाई इसमें पुश आता है, स्लाइस आता है, ब्लॉक आता है, ड्राइव आता है, लॉब आता है, ड्रॉप शॉट आता है और स्पिन आता है। तो आ, या फिर ब्रैकेट में उसको साइड बैक हैंड टॉप भी बोलते हैं। तो ये सारे के सारे नाम वगैरह जो है आप उतार दीजिए। इसके बाद में the most commonly used skill in forehand is forehand push which can be played in the following way. अब इसके बाद में आप जो है फोर हैंड पुश जो है सबसे कॉमनली आपका जो यूज स्किल्ड है उसके उसके बारे में लिख दीजिए और इस चीज को आप हाईलाइट कर दीजिए। एंड इसको फिर आप समझा दीजिए कि कैसे खेला जाता है। जनरली इसको ये जो आपका फोर हैंड पुश है वो तब खेला जाता है जब प्लेयर जो है बहुत ज्यादा एक एग्रेसिव अटैकिंग स्ट्रोक खेलने की पोजीशन में नहीं होता, अपने वजन को आगे की तरफ में शिफ्ट करते हुए इसको इस तरीके से खेलता है कि आपका जो आ, आ, आपकी जो बॉल वगैरह है, आपकी जो बॉल वगैरह है वो जस्ट आपका कोर्ट क्रॉस करते हुए आगे की तरफ में निकल जाए, आपका जो टेबल का कोर्ट का इलाका है उसको क्रॉस करते हुए नेट को नेट के उस तरफ निकल जाए और ऐसी पोजीशन या ऐसे एंगल पर निकले कि सामने वाला जो है वहां पर उसको भी डिफेंसिव स्ट्रोक खेलने के लिए मजबूर होना पड़े, वो अटैकिंग स्ट्रोक ना मार पाए। जब तक वो डिफेंसिव स्ट्रोक खेल के फिर से बॉल रिटर्न करे तब तक आप एक अटैकिंग स्ट्रोक खेलने की मुद्रा में आ जाएं या फिर आप एक अटैकिंग स्ट्रोक खेलने की पोजीशन में आ जाएं। तो बस वही सारी की सारी बात वगैरह जो है यहाँ पर लिखी जाती है। आ, इसको लिखकर एक्सप्लेन कर दें, इससे ज़्यादा इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
तो कितने तरीके के स्ट्रोक्स होते हैं एक्सप्लेन करना है, तो इसमें अपन ने बता दिया दो तरीके के स्ट्रोक्स जनरली होते हैं, ऑफेंसिव और डिफेंसिव। इस चीज़ को अंडरलाइन कर दीजिए। ऑफेंसिव स्ट्रोक्स वगैरह की फिर जो लाइन है उसमें ऑफेंसिव स्ट्रोक्स का इंक्लूड और उसके बाद में एक दो तीन चार पाँच छः इस तरीके से सारे नाम लिख दीजिए। डिफेंसिव स्ट्रोक्स इंक्लूड एक दो तीन चार पाँच इस तरीके से करके इसके सारे के सारे नाम लिख दीजिए। इस चीज़ को अंडरलाइन कर दीजिए कि सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल होने वाली स्किल है वो है आपका फोर हैंड पुश। इस्तेमाल जनरली किया जाता है जब आप बहुत एग्रेसिव स्ट्रोक नहीं खेल पाते। इस चीज़ को आप अंडरलाइन कर दीजिए, या पूरी की पूरी लाइन जो है इसको अंडरलाइन कर दीजिए और इसका एक्सप्लेनेशन बता दीजिए कि इसको कैसे खेला जाता है, कि आप अपनी पूरी बॉडी का जो है वेट आगे की तरफ लेकर आते हो, जिस हैंड से आपको मारना होता है डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसको आप नीचे की तरफ में जो है बैट को लेकर जाते हो, बॉल को ऐसे हिट किया जाता है कि नेट क्रॉस करके सामने वाले के कोर्ट में ऐसे एंगल्स पर गिरे या फिर इस तरीके से जाए कि उसको भी जो है डिफेंसिव स्ट्रोक खेलने के लिए मजबूर होना पड़े, वो अटैकिंग स्ट्रोक ना मार पाए, ताकि जब तक वो आपकी बॉल को फिर से खेल कर आपके पास पहुंचाए आप एक अच्छी स्थिति में, एक अच्छी पोजीशन में आ जाएं फॉरवर्ड स्ट्रोक खेलने के लिए, अटैकिंग स्ट्रोक खेलने के लिए। इस तरह से एक जवाब बना के तैयार करें। मोर देन इनफ है, मोर देन गुड है, इससे ज़्यादा इसमें कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। तो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस अपने यहाँ पर खत्म होते हैं। अब हम लोग शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस के बारे में बातचीत करेंगे। शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो जो नेक्स्ट कैटेगरी के क्वेश्चंस अपने पास में वो हैं आपके short answer questions. Short answer questions में पहला क्वेश्चन पूछा है, how does a standard table tennis game end. आपका एक जो स्टैंडर्ड Table Tennis का गेम है वो कैसे खत्म होता है। इसका जवाब क्या है, आपके जो ऑड नंबर ऑफ गेम्स होते हैं, या तो तीन गेम होंगे, पांच होंगे, जो भी आपके ऑड नंबर गेम्स होते हैं उसमें से जो बेस्ट होगा, यानी कि उसमें जो मैक्सिमम नंबर ऑफ गेम्स जो बंदा जीत लेगा वो आपका मैच को जीत जाता है। अगर तीन गेम्स हुए हैं और तीन में से आपने दो जीत लिए तब आप जीत जाओगे, पांच गेम्स हुए और पांच में से तीन जीत लिए तब आप जीत जाओगे, एंड सो ऑन। इस तरीके से जो है ये आगे बढ़ता है। तो how does a standard table tennis game end, इसका सही जवाब क्या बनता है? इसका सही जवाब बनता है कि भाई जब एक प्लेयर या फिर एक टीम या फिर एक आपका जो भी प्लेयर खेल रहा है वो best of odd number of games in a match जो होने वाले हैं उनको जीत ले। चलें तो क्वेश्चन नंबर वन का जो है ये जवाब अपना बनकर तैयार हो गया। अगला आता है question number two, besides the green colour which colour table can be used for the table. तो अगर आप ग्रीन कलर का इस्तेमाल नहीं करते हो Table Tennis के टेबल के ऊपर में, सरफेस के ऊपर, तो फिर इसके अलावा और कौन से कलर का जो है सरफेस बनाया जा सकता है Table Tennis के टेबल के लिए? तो जवाब यह है कि किसी भी डार्क कलर का आप इस्तेमाल कर सकते हो, कोई भी आपका जो डार्क कलर है उसका इस्तेमाल आप इसके ऊपर कर सकते हो। जनरली या प्रेफरेबली जो आपका डार्क नेवी ब्लू कलर है उसको प्रेफर किया जाता है। डार्क नेवी ब्लू कलर जो है वो ज़्यादा प्रेफरेबल होता है क्योंकि उसके ऊपर लाइट जनरली पड़कर उस तरीके से रिफ्लेक्ट नहीं होती है कि किसी की आंखों पे पड़े या किसी प्लेयर को इनकन्वीनियंस वगैरह हो। तो इन सारी बातों का ध्यान रखा जाता है, इसलिए आपका डार्क नेवी ब्लू कलर जो है कई बार वो प्रेफरेबल प्रेफरेबल है, ज़्यादा प्रेफरेबली इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन नंबर टू का सही जवाब ये बन गया। अगला, what should be the height of the ball when tossed for the service. आपकी जो बॉल की हाइट है वो कितनी हो सकती है मैक्स टू मैक्स अगर आ, आ, उसको आपने सर्विस के लिए टॉस किया है। तो अपन ने इसका जवाब पढ़ रखा था कि तीस अगर सेंटीमीटर से आपने बॉल को टॉस किया है सरफेस पे तेईस सेंटीमीटर मैक्स टू मैक्स जो है वो उठ सकती है, उससे ज़्यादा नहीं उठ सकती। तो मैक्स टू मैक्स वो तेईस सेंटीमीटर तक जो है बाउंस कर सकती है, तेईस सेंटीमीटर तक जो है उसकी हाइट उठ सकती है। अब इसका ये मतलब नहीं कि वो एग्जैक्ट तेईस सेंटीमीटर तक ही उठेगी सर्विस के लिए, मगर वो मैक्स टू मैक्स 23 सेंटीमीटर तक उठ सकती है। जनरली थर्टी सेंटीमीटर के आसपास से अगर आपने उसको ग्राउंड पर, अगर आपने उसको सरफेस के ऊपर डाला है तो ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर तक वो आ सकती है। इससे कम भी हो तो भी कोई इशूज़ नहीं है। क्वेश्चन तो इससे कम जो है हाइट हो सकती है बॉल की जब सर्विस की जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड का जवाब है ए। अगला, Which country has won the most international titles in twentieth century? इनमें से कौन से देश ने ट्वेंटियथ सेंचुरी में सबसे ज्यादा नंबर ऑफ इंटरनेशनल टाइटल्स जो हैं Table Tennis में जीते हैं? इसका सही जवाब है चाइना। चाइना ने जो है सबसे ज्यादा आपके टीटी के जो टाइटल्स वगैरह हैं इंटरनेशनल लेवल पर उनको जीता है, और गोल्ड वगैरह भी जो है मैक्सिमम ओलंपिक्स में यही लोग लेकर गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो सही जवाब है वो है चाइना। अगला question, question number fifth, what is the size of table tennis table? तो Table Tennis का जो टेबल है उसका साइज कितना है ये तो अपने को पता है कि ये रेक्टेंगुलर शेप का है। इसकी लेंथ है 2.74 मीटर और इसकी ब्रेड्थ, इसकी जो ब्रेड्थ है वो है 1.525 मीटर। 2.74 मीटर इंटू 1.525 मीटर, ये इसका टोटल एरिया बनता है। और शेप कैसा है? रेक्टेंगुलर शेप है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट कैटेगरी जो है वो आ जाती है फिल इन द ब्लैंक्स की। तो फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह जो है इनको देख लेते हैं। तो थर्ड अपनी जो कैटेगरी है फिल इन द ब्लैंक्स की, इसमें पहला क्वेश्चन है, in table tennis pen hold grip is used by dash players. तो अपन लोगों ने इस बारे में पढ़ रखा था कि Table Tennis में जो आपका रैकेट होता है उसको पकड़ने के दो तरीके होते हैं। या तो आप उसको हैंडशेक करने वाले तरीके से पकड़ सकते हैं, जैसे लेट से ये आपका रैकेट का हत्ता है तो इसको आप ऐसे पकड़ लीजिए जैसे आप किसी से हैंडशेक कर रहे हैं उस तरीके से। दूसरा जो तरीका होता है आप उसे ऐसे पकड़ सकते हैं जैसे आपने पेन पकड़ा है, तो वो जो तरीका होता है वो कहलाता है पेन होल्ड ग्रिप। और जनरली ये जो पेन होल्ड ग्रिप होती है ये चीनी और जापानी प्लेयर्स के द्वारा इस्तेमाल की जाती है। जनरली आपका जो ये पेन होल्ड ग्रिप है ये दो तरीके के प्लेयर्स इस्तेमाल करते हैं, पहले होते हैं चाइनीज और दूसरे होते हैं जापानीज। ठीक है जी, चाइनीज और जापानी, जब सवाल ये उठता है, मैंने इसका एक्सप्लेनेशन दिया भी था कि चीनी और जापानियों को क्या मज़ा आ रहा है इस तरीके से अगर आप अपना हाथ से हैंडशेक वाला तरीका जो होता है उससे हत्ता पकड़ते हो तो वैसे ना पकड़ के पेन होल्ड वाला जो तरीका है ऐसे आप जैसे आपने पेन पकड़ा हुआ है उस तरह से आपको ये जो बैट है उसको पकड़ के क्या मज़ा आ रहा है। जवाब यह है कि उन लोगों के यहाँ वो शुरू से ऐसी तरह से जो है प्रैक्टिस करते हैं। ऐसा नहीं है कि पेन होल्ड के ग्रिप से अगर आप पकड़ोगे तो आपको कुछ एडिशनल एडवांटेज मिल जाएगा, मगर इस तरीके से पकड़ने की क्योंकि बचपन से प्रैक्टिस उसी, उसी तरह से कराई जाती है, कस्टम सा बन गया तो उन लोगों की एक बड़े होते होते हैबिट पड़ जाती है उस तरह से आपका रैकेट पकड़ने की। तो चाइनीज और जापानीज प्लेयर जनरली और बाकी भी कई सारी जगहों पर पेन होल्ड ग्रिप वगैरह जो है उसका इस्तेमाल करते हैं। ऐसा नहीं है कि हैंडशेक वाली ग्रिप का कोई एडिशनल एडवांटेज है या पेन होल्ड वाली ग्रिप का कोई एडिशनल एडवांटेज है, बस पकड़ने का तरीका बन गया, प्रैक्टिस करते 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 अब हैबिट हो गई है उस तरीके से, तो वो इस तरीके का जो ये ग्रिप है उसका इस्तेमाल करते हैं। तो चीनी हो गया या जापानी हो गया, Table Tennis में जनरली ये दो प्लेयर्स जो हैं इस पर्टिकुलर ग्रिप का इस्तेमाल करते हैं। चलें अगला आ, देखते हैं।
Diameter of the table tennis ball shall be, आपका जो Table Tennis की बॉल है इसका डायमीटर कितना होगा? इसका डायमीटर होगा 40 mm के आसपास, या फिर इसको चाहो तो आप 4 सेंटीमीटर भी लिख सकते हो कि भाई एक जो आपकी Table Tennis की बॉल है वो 40 mm के आसपास होती है, 3-4 ग्राम से ज़्यादा की होती भी नहीं है, बड़ी हल्की सी पॉली मटेरियल, मटेरियल की बनी हुई बॉल होती है एंड उसकी मदद से फिर जो है Table Tennis खेला जाता है। हार्डली 40 mm के आसपास या फिर 4 सेंटीमीटर से ज़्यादा उसका डायमीटर नहीं रखा जाता। Third, table tennis become became an Olympic sport in, table tennis जो है ओलंपिक स्पोर्ट कब बना था? तो इसका जवाब है 1988 सियोल ओलंपिक्स में। 1988 का जो आपका सियोल ओलंपिक्स के गेम हुए थे उसमें जो है Table Tennis एक ओलंपिक स्पोर्ट के तौर पर डेब्यू किया था और उसके बाद से फिर ये आपका शामिल किया गया है। उसके बाद से जो है सियोल ओलंपिक्स वगैरह के बाद से ये शामिल किया गया। तो याद रखिएगा Table Tennis अगर ये पूछा जाए कि कौन से ओलंपिक्स में इसने डेब्यू किया था तो सियोल ओलंपिक्स में, और साल पूछा जाए कौन से साल में किया था तो 1988 या 1988 में। इसको अपने को याद रखना है, इसको अपने को ध्यान रखना है। चलें आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो सही जवाब है वो हो गया सियोल ओलंपिक्स। फोर्थ वाला देखते हैं, Height of the table from the floor is. अब आपका जो टेबल है उसका फ्लोर से हाइट कितना है? आपका जो Table Tennis का टेबल होता है, लेट्स से ये आपका Table Tennis का आपने टेबल बनाया और ये उसके सपोर्ट्स वगैरह हैं, ग्राउंड पर है, तो ये पूछा गया है कि आप चाहे ये जो आपकी जो ग्राउंड से हाइट है वो कितनी रखी जाती है, ग्राउंड से ये कितनी हाइट पर होता है। इसका जवाब है लगभग 76 सेंटीमीटर की हाइट वगैरह जो है उस पर ये आपका टेबल मौजूद है। जो आपका फ्लोर से जो टेबल की हाइट होती है वो लगभग 76 सेंटीमीटर के आसपास होती है, 76 सेंटीमीटर के आसपास ये रखी गई है। ये अपने को याद रखना है। फोर्थ वाले का जवाब है 76 सेंटीमीटर। अगला देखते हैं। अब यहाँ से अपने ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। ट्रू फॉल्स के क्वेश्चन में जो पहला क्वेश्चन है, table tennis was first included in Asian Games in 1958 in Tokyo. Table tennis जो है सबसे पहले आपका एशियन गेम्स में, टोक्यो एशियन गेम्स जो हुए थे 1958 में, उसमें इंक्लूड किया गया था। ये सही है या गलत है? इसका जवाब है कि हाँ भाई ये सच है। 1958 में आपके जो एशियन गेम्स टोक्यो में हुए थे उसमें Table Tennis को जो है सबसे पहले इंक्लूड किया गया था। ये अपना ये इसको अपने को याद रखना है। तो पहले का जो जवाब है वो है ट्रू, ये सही है पहला। दूसरा, table tennis racket may be of any size, shape और वेट। Table Tennis का जो रैकेट होता है वो किसी भी साइज का हो सकता है, किसी भी शेप का हो सकता है, किसी भी वेट का हो सकता है। आप जिसको नहीं पता है सामान्य तौर पे लगेगा ऐसा थोड़ी ना होता है। बैट हो गया क्रिकेट का या फिर बैडमिंटन का या फिर आपका टेनिस का, उनके तो भाई शेप, साइज और वेट वगैरह जो है स्पेसिफाइड है, स्टैंडर्ड है, तो वही चीज़ यहाँ पर भी होनी चाहिए। मगर ऐसा है नहीं। यहाँ पर यह बात लागू होती है कि आपका जो शेप, साइज और वेट है Table Tennis का वो कुछ भी हो सकता है। आपको जो शेप साइज ठीक लगता है उस कन्वीनियंस का बैट आप ले सकते हैं। शर्त इतनी है कि उसका जो सरफेस होगा वो एकदम फ्लैट होनी चाहिए। बाकी ऐसा कोई यहाँ पर इस तरीके की टर्म्स एंड कंडीशंस वगैरह जो है इसके ऊपर नहीं लगी हुई, तो ये बात भी सच है।
अब कई लोगों को ये गले नहीं उतरेगी, मगर ये फैक्ट है कि Table Tennis के केस में ऐसा कोई स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड या स्पेसिफाइड रैकेट या बैट वगैरह नहीं है कि आपको इसी का इस्तेमाल करना पड़ेगा, बाकी का इस्तेमाल आप नहीं कर सकते। क्रिकेट में ये चीज़ होती है, बैडमिंटन में आपको ये चीज़ देखने को मिलती है, Table Tennis में या लॉन टेनिस में आपको ये चीज़ देखने को, Table Tennis बोल रहा हूँ, आपका जो लॉन टेनिस होता है उसमें आपको ये चीज़ देखने को मिलती है, मगर यहाँ पर ये बात लागू नहीं होती। यहाँ पर आप किसी भी शेप साइज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस उसकी जो वो स्ट्राइकिंग सरफेस होती है वो फ्लैट होनी चाहिए, इसके अलावा और कोई शर्त नहीं होती। क्वेश्चन नंबर टू का सही जवाब है ट्रू। थर्ड वाला, Table Tennis Federation of India was established in 1924, ये स्टेटमेंट गलत है। Table Tennis Federation of India जो है अपन लोगों ने देखा था 1924 में नहीं, 1926 में जो है उसको एस्टैब्लिश किया गया था। तो ये वाला स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, ये वाला स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो जाएगा, ये सही नहीं है। एफ कब हुआ था? 1926, याद रखना है। थर्ड का सही जवाब क्या हो जाएगा? फॉल्स ही है। अगला, Table tennis is an indoor game, ये बात तो सच है, इसमें कुछ कहने सुनने की बात ही नहीं है कि Table Tennis जो है वो आपका एक इंडोर गेम है। चले आगे बढ़ते हैं। तो इसी के साथ में अपने ये जो ट्रू एंड फॉल्स वगैरह जो हैं ये भी खत्म होते हैं, और इसी के साथ में अपना ये जो Table Tennis का जो अपना इंडिविजुअल स्पोर्ट है इसके NCERT के जितने भी अपने क्वेश्चंस वगैरह थे वो भी अपने यहाँ पर कंक्लूड होते हैं। So with this we come to the end of today's session. आज का जो अपना सेशन था इसमें अपन लोगों ने class 11 health and physical education की जो NCERT की अपनी किताब है उस किताब के चैप्टर नंबर फोर्थ जिसका नाम है Individual Games, उसमें Table Tennis के बारे में जो भी बातचीत वगैरह दी हुई थी, जो भी उसके NCERT के क्वेश्चंस एंड आंसर्स एंड बाकी सारी चीज़ें थी, उन सबको अपन लोगों ने डिस्कस कर कर ख़त्म किया। तो ये सेशन जो है अपना यहाँ पर अभी समाप्त होता है। हालांकि एंड करने के पहले, आप लोगों को अलविदा कहने के पहले मैं आपको कुछ बातें बताना चाहूँगा। जैसा कि मैंने आपको सेशन शुरू होते वक्त में भी बताया था कि Magnet Brains पर सारा का सारा quality educational content exclusively 100% free of cost आपको एक्सेस करने के लिए मिलता है। जो एक नेचुरल क्वेश्चन अब आप लोगों के दिमाग में आएगा कि आखिर ये सारा का सारा कंटेंट आप एक्सेस कैसे कर सकते हैं, तो इसका जवाब है कि आपके पास में इसके तीन तरीके हैं। एक तो आप ये सारा का सारा कंटेंट हमारे यूट्यूब चैनल्स पर जाकर देख सकते हैं, वहाँ पे सारी प्लेलिस्ट वगैरह डली हुई हैं, तो आप वहाँ पर जाकर इसको एक्सेस कर सकते हैं। दूसरा, आप ये सारा का सारा कंटेंट हमारी वेबसाइट्स पर जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर भी Magnet Brains की जो हमारी वेबसाइट है उस पर आप जाएँ, आपको ये सारा का सारा कंटेंट एकदम स्टैंडर्ड फॉर्मेट में एक्सेस करने के लिए मिल जाएगा। तीसरा जो हमारा तरीका है जिसकी मदद से आप इसको देख सकते हैं वो है कि आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लें। आ, सबसे कन्वीनियंट तरीका इनफैक्ट यही है, आप हमारा Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर लें और उस पर जो है आप सारा का सारा कंटेंट वगैरह एक्सेस कर सकते हैं, सारा का सारा कंटेंट आप इसके ऊपर देख सकते हैं। तो इनमें से जो भी मेथड आपको ठीक लगे उसकी मदद से आप ये सारा कंटेंट एक्सेस कर सकते हैं, देख सकते हैं। ये आपके मोबाइल फ़ोन पर भी चल जाएगा, ये आपके टैबलेट पर भी चल जाएगा और ये आपके पीसी पर भी चल जाएगा। ये तीनों फॉर्म तीनों पर एक्सेसिबल है, तीनों पर जो है आप इसको चला सकते हैं। तो जिस भी मोड में आप कन्वीनियंस महसूस करें उसमें आप इसको देख सकते हैं, आप इसको आप इसमें अपना जो कंटेंट अपना कंटेंट वगैरह जो भी आप देखना चाहते हैं आप एक्सेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको कंटेंट वगैरह क्या क्या मिलता है, तो यहाँ पर आपको CBSE kindergarten to class twelfth English medium Hindi medium में सारा का सारा कंटेंट अवेलेबल है। सारा का सारा कंटेंट आपको यहाँ पर दिया जाता है। कक्षा एक से लेकर कक्षा बारहवीं तक के जितने भी विषय हैं और उनके जितने भी आपके चैप्टर्स वगैरह, NCERT वगैरह सारी इसमें कवर की गई हैं। इसके अलावा एनटीएससी का जो अपना पेपर होता है, अगर आप उसकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं, उसका कंटेंट यहाँ पर अवेलेबल है। ओलंपियाड का कंटेंट यहाँ मौजूद है, सीवीटी हो गया, आईआईटी जेई हो गया, नीट हो गया, इन सब का कंटेंट भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। अगर आप सीबीएसई के विद्यार्थी नहीं हैं, अगर आप यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड या किसी दूसरे स्टेट बोर्ड के अगर आप विद्यार्थी हैं, तो अलग अलग स्टेट बोर्ड्स का भी जो है कंटेंट वगैरह यहाँ पर कवर किया गया। बिसाइड दिस, जो आपकी स्पोकन इंग्लिश होती है, अगर आप इंग्लिश सुधारना चाहते हैं, अगर आपकी इंग्लिश पे कमांड अच्छी नहीं है, तो उसको इम्प्रूवमेंट वगैरह से रिलेटेड भी जो है आपको यहाँ पे कंटेंट एक्सेस करने के लिए मिलता है। एंड इसके अलावा अगर आप ग्रेजुएट हैं और वेरियस गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो बैंकिंग हो, चाहे इंश्योरेंस हो, एसएससी हो, आरआरबी हो, आरबीआई हो, यूपीएससी हो, जैब हो, कैब हो, या इसके अलावा और भी जो दूसरे एग्जामिनेशन होते हैं, स्टेट पीएससी होता है, इन सबका कंटेंट भी आपको यहाँ पर एक्सेस करने के लिए मिलता है। तो ये सारा का सारा content exclusively free of cost है। इसका जितना हो सके उतना फ़ायदा उठाएं, जितना हो सके इससे उतना ज़्यादा बेनिफिट लें और जितना हो सके उतना ज़्यादा अपने स्कोर्स को इम्प्रूव करें, अपने प्रिपरेशन को इन्हेंस करें और ज्ञान का जो है संचय करते चले जाएं। बिसाइड दिस, हमें बात पता है कि एक वीडियो जो है आप एक बार, दो बार, तीन बार से ज़्यादा नहीं देख सकते और जब आपको एग्जाम के पहले उसका रिविज़न करना है तो ऑब्वियस सी बात है, ये पॉसिबल नहीं है कि आप सारा का सारा वीडियो कोर्स फिर से देखो। मतलब ये कि अब आपको ज़रूरत पड़ेगी नोट्स की, आपको ज़रूरत पड़ेगी आ, कहीं पर रिटर्न कंटेंट की, जिसको देखकर आप अच्छे से रिवीजन कर सको। इसके लिए Magnet Brains आपको ये सारा का सारा जो कंटेंट है नोट्स के फॉर्मेट में या बुक्स के फॉर्मेट में भी जो है अवेलेबल कराता है। ये हार्ड कॉपी के फॉर्म में भी अवेलेबल हैं, ये आपको सॉफ्ट कॉपी में भी मिल जाएंगी। तो अगर आप ये भी एक्सेस करना चाहते हैं तो इसके लिए जो लिंक्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, आप जाकर वहाँ से इनको एक्सेस कर सकते हैं, ताकि इनको फिर आप रिवाइज कर कर अच्छे से अपना जो प्रिपरेशन वगैरह है ढंग से कर सकें। बिसाइड दिस, अगर कोई और आपके मन में इसके अलावा शंका है, कोई और डाउट है, कोई और सवाल है, कोई और नई फरमाइश है, कोई और नई डिमांड है, तो ये सब भी आप हमें बता सकते हैं हमारे वेरियस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जुड़कर। आप चाहें तो हमारे यूट्यूब का जो चैनल है वहाँ पर हमारे जो वीडियोस वगैरह हैं उसके कमेंट सेक्शन में अपनी बात या अपनी राय छोड़ सकते हैं and we will be responding to that. इसके अलावा अगर आप चाहें तो फेसबुक का जो हमारा पेज है, जो इंस्टा का हमारा पेज है, जो ट्विटर का हमारा हैंडल है, या फिर जो टेलीग्राम का हमारा चैनल है, इनमें से किसी भी माध्यम की मदद से या फिर इन सारे माध्यमों की मदद से आप हमसे जुड़ सकते हैं और आपके जो मन में जो भी विचार हैं, विमर्श हैं, जो भी बातचीत हैं, आप हमसे शेयर कर सकते हैं, आप हमें बता सकते हैं। तो इस वेंचर का भाई जितना हो सके उतना फ़ायदा उठाएं, जितना हो सके इस पर्टिकुलर वेंचर से अपना, जितना हो सके इसको अपना एडवांटेज में इस्तेमाल करें। Magnet Brains ने ये मुहिम शुरू करी है कि हम लोग हिंदुस्तान के हर बच्चे तक quality educational content exclusively free of cost लेकर जाना चाहते हैं। तो इसमें आप भी जो हैं हमारे एक एम्बेसडर के तौर पर जुड़ें। वो लोग जिनके बारे में आपको लगता है कि भाई इनको Magnet Brains के बारे में नहीं पता, मगर इनको उसकी ज़रूरत है, इनको पता होना चाहिए, इनको इसका फ़ायदा उठाना चाहिए, उन तक Magnet Brains का ये जो संदेश है इसको लेकर जाएं, उनको भी बताएं Magnet Brains के बारे में, ताकि वो भी इसको एक्सेस कर कर अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर सकें, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि किस तरीके की स्थिति है या किस तरीके के कंस्ट्रेंट्स हैं।
शिक्षा पर सबका अधिकार है, किसी को इससे वंचित नहीं रखा जाना चाहिए। Quality educational content is a fundamental right. तो इसको जितना हो सके उतना ज़्यादा फैलाएं, दूसरों का भी भला करें, खुद का भी भला करें, सफलता और तरक्की के रास्ते पर आगे चलते रहें और ज्ञान का संचय करते रहें। ज्ञान से बड़ा कोई एम्पावरमेंट नहीं है, नॉलेज से बड़ा कोई हथियार नहीं है, नॉलेज से बड़ा कोई सशक्तिकरण नहीं है। मैं इस बात को पता नहीं कितनी बार रिपीट कर चुका हूँ, मगर मैं पता नहीं कितनी बार इसको और रिपीट करूँगा। पुरानी चाइनीज़ प्रोवर्ब है, किसी व्यक्ति को एक बार मछली खिला दो और एक दिन के लिए आप उसका पेट भर दोगे, उसको मछली पकड़ना सिखा दो और ज़िंदगी भर वो भूखा नहीं रहेगा। तो इस पर्टिकुलर चीज़ का आपको पालन करना है, इस पर्टिकुलर बात का आपको ध्यान रखना है और जितना हो सके उतना ज़्यादा अपने को नॉलेज हासिल करना है, जितना हो सके उतना ज़्यादा अपने आप को अपना नॉलेज हासिल करते हुए अपने आप को एम्पावर करना है। इसी नोट पे I would be calling it the day and concluding the session. अपना बहुत ध्यान रखो, खुश रहो, पॉजिटिव रहो, हंसते मुस्कुराते रहो एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहो Magnet Brains के साथ। थैंक यू, जय हिंद।